नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं PT Usha की लाइफ के बारे में, PT Usha के बारे में और हाल ही में एक नए कीर्तिमान के बारे में जो उन्होंने रचा है by becoming India's first women Indian Olympic Association chief. ये पहली महिला है जो IOA की चीफ बनी है। कैसी रही इनकी लाइफ जर्नी, इन सब चीज़ों को देखेंगे। PT Usha को पयोली एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है और क्या-क्या, कौन-कौन से अवार्ड्स और मेडल्स इन्होंने जीते हैं, इन सब के बारे में बात करेंगे। So former Indian athlete PT Usha, she became the new chief of IOA on Saturday 10 दिसंबर, हाल ही में बनी है। साथ में इसी के साथ ही बन गई है पहली महिला अध्यक्ष भी IOA की। 58 year old PT Usha is recognized as a phenom in Indian athletics. बहुत बड़ा नाम है इनका और ये सीन में आई थी भारतीय स्पोर्ट्स के एथलेटिक्स के 1980s। उसके बाद जब रिटायरमेंट घोषित किया 2000 में, उसके बाद she became an active coach and a member of sports administration. और हाल ही में 2022 में उनको राज्यसभा में नॉमिनेट किया गया केंद्र सरकार के द्वारा एज एन एमपी। तो फिलहाल राज्यसभा में एमपी भी हैं। चलिए इनकी लाइफ के बारे में और ज़्यादा जानेंगे, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर दोस्तों। For all my class update schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी Special Classes and Plus courses के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, 16 दिसंबर तक ये ऑफर है। मेरे कोड के साथ आप 10% डिस्काउंट एडिशनल तो ले ही रहे हैं, बट अगर आप 18 महीने का Subscription लेना चाह रहे हैं तो आप 40% तक की सेविंग्स कर सकते हैं, विच इज 35,000 तक की यहाँ आपकी सेविंग्स हो सकती है अगर आप 2024 के एस्पिरेंट हैं और सीरियस एस्पिरेंट हैं on all your 18 month Subscription. अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। साथ में CSAT तैयार कर सकते हैं आप टॉप एजुकेटर्स के साथ। बैचेस शुरू हो गए हैं आज से। This is the introductory price, enroll करने के लिए प्राइस ये होगा। एक्सक्लूसिव बैचेस होंगे। अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं NDLIVE10 तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट भी यहाँ पर मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं इनके अर्ली ईयर्स की। तो ये इनका जन्म हुआ एक छोटे से गांव में, पयोली के नज़दीक केरला में, और शुरुआत में ही कंफर्टेबली स्कूल चैंपियन बन गई 3 साल में अपने सीनियर्स को बीट करके। ठीक है, उसके बाद इन्होंने अच्छा परफॉर्म करना कंटिन्यू रखा स्पोर्ट्स में स्कूल लेवल पर, जिसकी वजह से इनको 250 रुपये की स्कॉलरशिप मिली और साथ में GVHSS sports Kannur में है ये, जो कि एक केरला गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाने वाला स्कूल है, जो स्पेशल जिसका फोकस स्पोर्ट्स पे है। तो यहाँ पर इनकी एंट्री हो गई। कन्नूर में ही इनको कोच, कोच किया गया बाय ओ एम नाम्बियार, जो कि एक फॉर्मर एथलीट थे अपने आप खुद भी। 1977 से इनकी कोचिंग शुरू हुई। पहली बार इनको स्पॉट किया गया था एक प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी के द्वारा, इनके कोच के द्वारा, और वहीं से ही started providing her with technical guidance. मतलब उनमें नेचुरल एक, she was a natural athlete, लेकिन टेक्निकल गाइडेंस देने के लिए O M Nambiar started coaching her. Next year Usha won 6 medals including 4 golds at the inter state meet for juniors in Kollam.
शुरुआत हो गई थी यहाँ पर मेडल जीतने की बहुत ही अर्ली एज में इनकी। कैसे बनी PT Usha Payyoli एक्सप्रेस? बहुत ही जल्दी ये नेशनल सीन में इनकी एंट्री हो गई, मतलब ये राष्ट्रीय स्तर के खेलों में इन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया, जहाँ पे इन्होंने मल्टीपल मेडल जीते और बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी सेट किए 1979 नेशनल गेम्स में और 1980 नेशनल इंटर स्टेट मीट में भी। तो she started setting up records and जिससे वजह से इनका नाम मतलब चर्चा का विषय बनी। और इनकी जो परफॉर्मेंस थी 1979 और 80 की, इस परफॉर्मेंस की वजह से इनको कॉल आया, इंडियन कॉल आया to become a part of the Indian Indian contingent for 1980 Moscow Olympics. यहाँ पे इनकी मॉस्को ओलंपिक्स की हम कह सकते हैं कि इन्होंने ओलंपिक्स में एंट्री कर ली। सिर्फ 16 साल की थी, ये भारत की सबसे यंगेस्ट स्प्रिंटर बनी to represent India at the biggest stage for track and field athletes. Olympics में रिप्रेजेंट करने वाली 16 साल की उम्र में शी रिप्रेजेंटेड इंडिया। ठीक है, 1981 में इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड सेट किया 100 मीटर और 200 स्प्रिंट्स में। तो ये रिकॉर्ड सेट करती चली गई। इसके बाद ये फिर 1982 में एशियन गेम्स जो दिल्ली में हुए, ये पूरी तरह से नेशन की जो हमारी जो इनसे कह सकते हैं ना एक्सपेक्टेशन थी उसको फुलफिल किया और जीते silver medals in both 100 metre and 200 metre races, दोनों ही रेसेस में, 100 एंड 200 मीटर रेसेस में। ठीक है, 1983 में इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड ब्रेक किया 200 मीटर का और एक नया रिकॉर्ड 400 मीटर नेशनल 400 मीटर रेस में सेट कर दिया। अब ये वो समय था जब लॉस एंजलिस में ओलंपिक्स 1984 आ चुका। 1980 से लेके 83 तक she was doing this. 84 में ओलंपिक्स की कहते हैं ओलंपिक्स शुरू हुआ। PT Usha भारत के एथलीट की, मतलब भारत में एथलेटिक्स की पोस्टर चाइल्ड बन चुकी थी, मतलब घर घर में जानी जाने लगी थी। और एक्सपेक्टेशन ये थी कि शायद जो देश केवल एक ही ओलंपिक मेडल जीता है अभी, उसको और ज़्यादा ओलंपिक ग्लोरी दिलाने का काम PT Usha करेंगी। एक ओलंपिक मेडल केवल इंडिविजुअल स्पोर्ट्स में, ठीक है, एक ही जीता था, उसके बाद ये थी उम्मीद कि ये जीतेंगी। हॉकी में हम जीत चुके थे। चलिए, PT Usha was the first woman to enter the Olympic finals in Los Angeles in 1984 at the age of 20. She was just 20 years here. Glory and heartbreaks क्यों लिखा है हमने यहाँ पर? क्योंकि जहाँ एक तरफ वो एक बहुत बड़ा नाम बनी, वहीं वो 100 सेकेंड से मेडल से चूक गई अपने 100 मीटर के स्प्रिंट में। जब शी जो स्टैंड होता है एक एथलीट का, she has to like chest लगनी चाहिए एट दी जो एंडिंग होती है, जो थ्रेड होता है, हम ये कह सकते हैं एक तरह से फाइनल का, उनका पैर आगे था और जो ब्रॉन्ज जीती, she was at the right stance probably. 100 second से वो अपना ब्रॉन्ज मेडल जीत गई, हार गई, सॉरी हार गई। उनका टाइम फोर टू सेकेंड्स जो इस पे फोर्थ I was a new national record that stands till date. आज तक भी ये रिकॉर्ड ब्रेक नहीं हुआ है। इनकी परफॉर्मेंस इनके करियर की सबसे ज़्यादा मेमोरेबल परफॉर्मेंस बनी, लेकिन साथ ही बहुत हार्ट ब्रेकिंग भी थी in the history of Indian sports, alongside Milkha Singh 1960 disappointment, ठीक है, जो पहले भी हो चुका था हमारे साथ। ओलंपिक्स, ओलंपिक्स के बाद PT Usha ने कंटिन्यू किया एक्सेल करना थ्रू दी एटीज़ एंड नाइन्टीज़। 1985 में एशियन चैंपियनशिप हुई जकार्ता में, जहाँ पे वो 6 मेडल जीती, जिसमें से 5 गोल्ड थे और एक नया रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया for most medals in single Asian championship. उसके बाद उन्होंने 4 मेडल जीते eighteen, uh, 1986 Seoul Asian, uh, games में। नाइनटीन नाइन्टीज़ में उन्होंने स्ट्रगल किया विद हर नी प्रॉब्लम जो बार बार इनको हो रही थी, and the queen of Indian athletics ने अपनी कह सकते retirement, she hung her boots in 2000, 2000 में अपने आप को रिटायर एक तरह से कह सकते हैं घोषित कर दिया। ओवरऑल अगर बात करें हम PT Usha के करियर की, तो एशियन ट्रैक में she has won 23 medals, uh, in track and field events from nineteen eighties, जिसमें से 14 गोल्ड थे, मतलब अपने 20 साल के करियर में 23 मेडल्स वो जीती हैं, जिसमें 14 गोल्ड मेडल्स उन्होंने जीते हैं। अब क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है उनकी प्रेसिडेंसी से? तो पहले तो PT Usha पहली ओलंपियन बनी है और पहली इंटरनेशनल मेडलिस्ट बनी है जो हेड करने वाली है IOA को in its 95 year old history. ठीक है, रिटायरमेंट के बाद वो एक्टिवली इन्वॉल्व रही हैं एथलेटिक्स में एज कोच, और साथ में उन्होंने मेंटोर किया काफ़ी बडिंग इंडियन एथलेटिक्स को। तो हम उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि she herself has been an athletic, athletics, uh, athlete sorry, और वो इंटरनेशनल मेडलिस्ट हैं, ओलंपियन हैं, फॉर्मर ओलंपियन हैं, तो शायद एक सही डायरेक्शन में जो हमारी ओलंपिक एसोसिएशन है, जो अभी तक बहुत ज़्यादा उस पर, अ, आरोप भी लगे हैं करप्शन के और इस तरह की चीज़ों के, गवर्नमेंट इंटरफेरेंस के एटसेट्रा के, तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि शायद इससे परे होकर she will be actually garnering the talent, और वो जिस तरह से उन्होंने ऑलरेडी अपना जो एक्सपीरियंस है और जो उनका गाइडेंस है, उनकी गाइडेंस में केरला के ही टिंटू लूका और जिसना मैथ्यूज़ ने एक्सेल किया है और, अ, ओलंपिक स्टेज तक ये पहुँचे हैं, तो उम्मीद की जा सकती है कि और ज़्यादा एथलीट्स को मौका मिलेगा और सही मायने में उनको सही गाइडेंस प्रोवाइड की जाएगी जिनकी उनको ज़रूरत है। अपने एक्सपीरियंस और चैलेंज से जो उनको फैसिलिटीज़ नहीं मिली, एक्सपोजर नहीं मिला, उन्होंने उषा स्कूल ऑफ एथलेटिक्स भी स्टार्ट किया हुआ है। साथ ही मैं आपको बता दूं, ये काफ़ी वोकल रही हैं जब आता है एथलेटिक्स की स्थिति को लेकर भारत में, कि कैसे एथलेटिक्स ऊपर जितना ध्यान दिया जाना चाहिए उतना नहीं दिया जा रहा है। As someone with the stature of very few Indian sports outside the cricket, जैसा कि मैंने बताया, मतलब हम सभी जानते हैं क्रिकेट हमारे देश में हर घर में जाना पहचाना जाता है, और इस ऐसे देश में जहाँ पे क्रिकेट और क्रिकेटर्स को पूजा जाता है, वहाँ पे किसी और स्पोर्ट में निकलकर इतना बड़ा नाम कमाना अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि अब शायद जो हमारी ओलंपिक की जो टीम होगी या बाकी जो स्पोर्ट्स होंगे, जो एथलीट्स होंगे, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट के जो एथलीट्स होंगे, उन सभी को एक सही मायने में पहचान भी दिलाने का काम PT Usha के द्वारा किया जा सकता है। तो इनका कहना है बेसिकली कि ना तो स्काउटिंग प्रोवाइड की जाती है, ना ग्रूमिंग, ना ही टैलेंट मैनेजमेंट होता है, जिसकी वजह से हमने हिस्टोरिकल डिसअपॉइंटमेंट देखा है ओलंपिक्स में भारत का। She talks about her experience and the previous athletes experience also here. So hopefully it's going to take her to new heights और वो भारत का जो ओलंपिक पटल पर मेडल्स लाने का सपना है और नाम का सपना है वो शायद पूरा करने में अब ज़्यादा देर नहीं लगेगी। चलिए, अगर आप Unacademy Subscription लेना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं मेरा code NDLIVE10 to avail 10% discount and my guidance. लक्ष्य बैचेस शुरू हो रहे हैं 15 दिसंबर से 2024 के लिए विद टॉप एजुकेटर्स। यहाँ पर प्रीलिम्स और मेंस टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएगी, प्राइस ड्रॉप आपको मिल रहा है। आरंभ शुरू हो रहे हैं 22 दिसंबर से, ये भी आप एनरोल कर सकते हैं दोस्तों। मिशन बैच फॉर IRMS 2023, जिसमें UPSC और गेट के टीचर्स या educators have come together to help you crack IRMS 2023। आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 और आप अभी एनरोल कर सकते हैं इन बैचेस में अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं इसके लिए। तो CSAT के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, EMI का ऑप्शन अवेलेबल है, 2 घंटे में अप्रूवल हो जाता है, 0% इंटरेस्ट देना होता है। UPSC कार्निवाल भी ज्वाइन कर सकते हैं आप। टेस्ट सीरीज फिलहाल आपको 55 टेस्ट से ज़्यादा टेस्ट मिल रहे हैं at a very very nominal price with my code NDLIVE10। अभी जाकर एनरोल कर लीजिए और 2023 के लिए एकदम इंश्योर हो जाइए कि आपने सही तैयारी किया है। 18 तारीख को है हमारा कॉम्बैट, वो भी आप एनरोल कर सकते हैं। लास्ट माइल प्रोग्राम मेंस में जिसका रिजल्ट अच्छा आया है, आप इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, this is your platform, free guidance मिलेगी आपको यहाँ पर। So that is it from my side guys, thank you so much. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless.